पहले ही लेयर में सुरक्षा कर्मियों ने हिम्मत दिखाते हुए इस आरोपी को रोक लिया, वरना ये अंदर जाकर के जहाँ बहुत सारी भीड़ रहती है, श्रद्धालु रहते हैं, उन पर भी हमला कर सकता था। इन सारी संभावनाओं पे विराम लग गया क्योंकि इसके हाथ में धारदार हथियार होने के बावजूद भी कांस्टेबल्स ने इसे रोक लिया और इसीलिए उनको इनाम भी दिया जा रहा है। लेकिन बड़ा सवाल ये है कि Gorakhpur में गोरखनाथ मंदिर परिसर एक ऐसी जगह जहाँ सुरक्षा के लिए तमाम व्यवस्थाएं बहुत पहले से ही चाक चौबंद रहती हैं और ऐसे में किसी सिरफिरे का या किसी साजिश के तहत किसी शख्स का आ जाना, ये तमाम चीजें कई सवाल खड़े करती हैं। चलिए हम इसीलिए पड़ताल करने की कोशिश करते हैं कि परतों में क्या छुपा है, क्या पता चल रहा है। हमारे सहयोगी विवेक त्रिपाठी जुड़ गए हैं लखनऊ से, नीरज श्रीवास्तव हमारे सहयोगी Gorakhpur से हैं और मृत्युंजय संवाददाता हमारे मुंबई से जुड़े हैं। और मृत्युंजय का सीधा रुख करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि Gorakhpur के सिविल लाइंस में रहने वाला मुर्तजा मृत्युंजय किस तरीके से मुंबई में उसके कहां-कहां कौन-कौन से कनेक्शन मिले हैं, कहां रहता है, क्या-क्या चीजें मुंबई से कनेक्टेड हैं।
जी देखिए, निश्चित तौर पर मुंबई का भी कनेक्शन सामने आया है। ये जो मोहम्मद अब्बासी मुर्तजा है आ, उसका कनेक्शन ये है कि वो मुंबई के IIT से पढ़ा हुआ है। IIT पवई इलाका, जो IIT पवई में उसने केमिकल इंजीनियरिंग की पढ़ाई की है। केमिकल इंजीनियरिंग की पढ़ाई करने के दौरान वो मुंबई में ही रहता था। और आपको बता दें कि मुंबई के पास का नवी मुंबई इलाका है और नवी मुंबई इलाके का ये जो आप जगह देख रही हैं मिलेनियम टावर्स, इसी मिलेनियम टावर्स में वो रहा करता था।
हम्म।
यहाँ तक कि उसके पास से जो दस्तावेज बरामद किए गए हैं उसमें जो आधार कार्ड बरामद किया गया है जिस पर उसका नाम मोहम्मद अहमद मुर्तजा अब्बासी पूरा नाम लिखा गया है और उसका जो पता लिखा गया है इसी मिलेनियम टावर्स नवी मुंबई का पता लिखा गया है।
हम्म।
इसी इलाके में वो घर पर रहता था, यहाँ का ही उसका पता बताया गया है।
हम्म।
जो अब तक प्राथमिक जानकारी हमें मिल पाई है उसके मुताबिक वो कुछ दोस्तों के साथ यहाँ पर रहता था और मुंबई में जब ये पढ़ाई कर रहा था IIT पवई में केमिकल इंजीनियरिंग की, उस पढ़ाई के दौरान उसने जो अपना आधार कार्ड था उसने मुंबई का बनाकर रखा हुआ था।
हम्म।
अब चूंकि यूपी एटीएस ने कुछ जानकारियां महाराष्ट्र एटीएस से साझा की हैं, ऐसे पर महाराष्ट्र एटीएस के अधिकारी भी इस पूरे मामले की जांच कर रहे हैं और दो अलग अलग टीमें इस पर काम कर रही हैं। एक टीम IIT पवई में जाकर इसके बारे में पता लगा रही है, इसके ग्रुप के बारे में पता लगा रही है, इसके दोस्तों के बारे में और इसका व्यवहार कैसा था पढ़ाई के दौरान इस बारे में पता लगा रही है।
हम्म। हम्म।
और दूसरा जो ग्रुप है एटीएस का, वो निश्चित तौर पर यहाँ जहां पर वो मिलेनियम टावर्स में रहता था, यहाँ पहुंचकर ये पता लगा रही है कि आ, किसके घर पर रहता था, किसने रेंट पर दिया हुआ था, किस आधार पर दिया हुआ था और कोई पुराना कोई रिकॉर्ड या पुराना कोई बैकग्राउंड है जिसकी जानकारी होना जरूरी है, तो इस पहलू से भी इसकी जांच की जा रही है।
बिल्कुल। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
यानी कुल मिलाकर इसका एक मुंबई कनेक्शन भी है जिसको जानना, दुनिया के सामने लाना बेहद जरूरी है।